हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं हिस्ट्री के यूनिट नंबर फोर जो रिलेटेड होगी वन्य समाज और उपनिवेशवाद से। ठीक है, देखने में शायद आपको ये टॉपिक इंपॉर्टेंट ना लगे, लेकिन यहाँ से ऑलरेडी दो क्वेश्चन जो हैं एचएससी के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया था एचसीएस में और दूसरा क्वेश्चन जो पूछा गया था, अभी क्लर्क का एग्जाम हुआ था 22 की जो मॉर्निंग शिफ्ट में जो पेपर हुआ था उसमें एक क्वेश्चन जो था यहाँ से पूछा गया था। ठीक है, तो हर एक जो टॉपिक है, हर एक जो यूनिट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ भी छोड़ नहीं सकती हैं क्योंकि कहीं से भी जो है क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ओके, तो आज जो है हम वन्य समाज और उपनिवेशवाद के बारे में पढ़ने वाले हैं। देखिए, फर्स्ट जो लेसन है वो है वनों का विनाश क्यों। देखिए, वनों के लुप्त होने को क्या कहा जाता है? वन विनाश कहते हैं। यानी कि जैसे धीरे धीरे वन खत्म होते जा रहे हैं उन्हें क्या कहा जाता है? वन विनाश कहा जाता है। वन विनाश कोई नई समस्या नहीं है, ये प्रक्रिया जो है ये कई सदियों से चली आ रही है, लेकिन औपनिवेशिक शासन के दौरान इसने कहीं अधिक व्यवस्थित और व्यापक रूप ग्रहण कर लिया। आइए भारत में वन विनाश के कुछ कारणों पर गौर करें कि कारण क्या थे कि वनों को जो है नष्ट किया गया। नेक्स्ट देख, देखिए आगे, सन 1600 में हिंदुस्तान के कुल भाग भूभाग के लगभग छठे हिस्से पर खेती होती थी। आज यह आंकड़ा बढ़कर आधी तक पहुंच गया है। इन सदियों के दौरान जैसे जैसे आबादी बढ़ती गई और खाद्य पदार्थों की मांग में वृद्धि हुई, वैसे वैसे किसानों ने क्या किया, जंगलों को साफ किया और खेती की सीमाओं को विस्तार देते गए। ठीक है, पहले जो थी कम हिस्से पर खेती होती थी, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती गई, खाने पीने की चीजों की मांग बढ़ती गई, तो ऑब्वियस था जंगलों को साफ करके खेती करना जरूरी हो गया था। ठीक है, औपनिवेशिक काल में खेती में तेजी से फैलाव आया। इसकी कई वजह थी। पहली थी अंग्रेजों ने व्यावसायिक फसल जैसे पटसन, गन्ना, गेहूं व कपास के उत्पादन को जमकर प्रोत्साहित किया। 19वीं सदी के यूरोप में बढ़ती शहर आबादी का पेट भरने के लिए खाद्यान्न और औद्योगिक उत्पादन के लिए कच्चे माल की जरूरत थी, लिहाजा इन फसलों की मांग में इजाफा हुआ। दूसरी वजह यह थी कि 19वीं सदी की शुरुआत में औपनिवेशिक सरकार ने जंगलों को अनुत्पादक समझा। इसके हिसाब से इस व्यर्थ के बियाबान पर खेती करके उसके राजस्व और कृषि उत्पादों को पैदा किया जा सकता था और इस तरह राज्य की आय में बढ़ोतरी की जा सकती थी। यही कारण था कि 1880 से लेकर 1920 के बीच खेती योग्य जमीन के क्षेत्रफल में सड़सठ लाख हेक्टेयर की बढ़त हुई।
खेती के विस्तार को हम बेशक जो है विकास का सूचक मानते हैं, लेकिन ये हमें नहीं भूलना चाहिए कि जमीन को जोतने से पहले जंगलों की कटाई करनी पड़ती है। ठीक है, माना जाता है कि खेती जो है वो विकास का सूचक है, लेकिन खेती भी कहाँ हो जाती है, पहले पेड़ पौधों को काटा जाता है, जंगलों को साफ किया जाता है, वहां पर खेती की जाती है। और जंगलों को काटना ऑब्वियस है, अच्छी बात तो नहीं है। ठीक है, आगे देखिए पटरी पर स्लीपर। ये स्लीपर क्या होता है? रेल की पटरी के आर पार लगे लकड़ी के तख्ते जो पटरियों को उनकी जगह पर रोके रखते हैं, क्या कहलाते हैं? स्लीपर कहलाते हैं। ये भी किन से बनते हैं? लकड़ियों से बनते हैं। ये दिखाया गया है, सिंहभूम पूछा जाता है ये कहाँ पर है, तो सिंहभूम पूछा जा सकता है, तो सिंहभूम है झारखंड में, ये पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन जो है पहले पूछे जा चुके हैं तो इंपॉर्टेंट बनता है। सिंहभूम कहाँ पर है? झारखंड में है। ओके, सिंहभूम के जंगलों में साल के तनों से स्लीपरों का निर्माण किया जाता था। छोटा नागपुर मई अठारह सौ सत्तानवे में दिखाया गया। रेल के पटरी हेतु स्लीपर बनाने के लिए वन विभाग पेड़ों को काटने और इनसे पटरी बनाने के लिए तो आदिवासियों को नियुक्त किया करती थी। मतलब जो पेड़ काटने होते थे उनके लिए किसको नियुक्त करते थे? आदिवासी को। लेकिन वो आदिवासी उन पेड़ों को कभी भी अपने घर लेकर नहीं जा सकते थे, वो सिर्फ काटने के लिए नियुक्त किए जाते थे उन्हें। ठीक है, आगे देखिए 19वीं सदी की शुरुआत इंग्लैंड में बलूत के जंगल लुप्त होने लगे थे, यानी कि ओक के जो जंगल थे वो लुप्त होने लगे थे। इसकी वजह से जो शाही सेना थी उनके सामने जो है लकड़ी की आपूर्ति में मुश्किल आ खड़ी हुई। मजबूत और टिकाऊ लकड़ी की नियमित आपूर्ति के बिना अंग्रेजी जहाज भला कैसे बनते और जहाजों के बिना शाही सत्ता कैसे बचाई और बनाई रखी जा सकती। तो क्या किया, 1820 के दशक में खोजी दस्ते जो थे वो हिंदुस्तान की वन संपदा का अन्वेषण करने के लिए भेजे गए इंग्लैंड से। ठीक है, एक दशक के भीतर जो है बड़े पैमाने पर पेड़ काटे जाने लगे और भारी मात्रा में लकड़ी का हिंदुस्तान से निर्यात होने लगा, यानी कि लकड़ी काटकर वहां पर भेजी जाने लगे। ठीक है, 1850 के दशक में रेल लाइनों के प्रसार ने लकड़ी के लिए एक नई तरह की मांग पैदा कर दी। शाही सेना के आवागमन और औपनिवेशिक व्यापार के लिए रेल लाइनें जो थी वो अनिवार्य थी। इंजनों को चलाने के लिए ईंधन के तौर पर और रेल की पटरियों को जोड़े रखने के लिए स्लीपरों के रूप में लकड़ी की भारी जरूरत होती थी। एक मील लंबी रेल की पटरी के लिए 1760 से 2000 स्लीपरों की आवश्यकता पड़ती थी। ठीक है, यानी कि पेड़ जो थे वो ज्यादा काटे जाने लगे। भारत में रेल लाइनों का जाल जो था ये 1860 के दशक में तेजी से फैला। 90 तक लगभग 25,500 किलोमीटर लंबी लाइनें जो थी वो भारत में बिछाई जा चुकी थी। 1946 में इन लाइनों की जो लंबाई थी वो सात लाख पैंसठ हजार किलोमीटर तक बढ़ चुकी थी। रेल लाइनों के प्रसार के साथ साथ बड़ी तादाद में पेड़ भी काटे गए। ठीक है, क्योंकि रेल लाइनें जब बना रहे हैं तो ऑब्वियस उनके लिए स्लीपर बनाने के लिए ईंधन का होना जरूरी था, तो वो सारी चीजें के कारण जो है पेड़ जो थे वो कटते चले गए। अकेले मद्रास प्रेसिडेंसी में 1850 के दशक में प्रति वर्ष पैंतीस हजार पेड़ जो थे वो सिर्फ स्लीपरों के काट, स्लीपरों के लिए काटे गए। सरकार ने आवश्यक मात्रा की आपूर्ति के लिए निजी ठेके दिए। इन ठेकेदारों ने बिना सम, सोचे समझे पेड़ काटना शुरू कर दिया। रेल लाइनों के इर्द गिर्द जो जंगल थे वो तेजी से गायब होने लगे। ठीक है, ये देखिए रंगून के एक लकड़ी गोदाम में लकड़ी के शहतीर सहेजता हुआ हाथी। औपनिवेशिक दौर में अक्सर हाथियों का इस्तेमाल जो था ये जंगलों और लकड़ी के गोदामों में भारी भरकम लकड़ी को उठाने के लिए किया जाता था। ठीक है, तो याद रखिए हाथियों का इस्तेमाल किया जाता था। ठीक, आगे बात करते हैं बागानों की। यूरोप में चाय, कॉफी और रबड़ की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए इन वस्तुओं के बागान बने और इनके लिए भी प्राकृतिक वनों का एक भारी हिस्सा जो था वो साफ किया गया। मतलब ये चाय, कॉफी और इनकी मांगों को पूरा करने के लिए जो बागान बनाए गए, बागानों को बनाने के लिए भी क्या कर दिया गया, वनों को साफ करना पड़ा। औपनिवेशिक सरकार ने जंगलों को अपने कब्जे में लेकर अपने विशाल हिस्सों को बहुत सस्ती दरों पर यूरोपीय बागान मालिकों को सौंप दिया। इन इलाकों की बाड़ाबंदी करके जंगलों को साफ कर दिया गया और चाय कॉफी की खेती की जाने लगी। ठीक है, आगे जब नेक्स्ट चैप्टर आता है व्यावसायिक वानिकी की शुरुआत। ये व्यावसायिक वानिकी क्या था? जहाज और रेल की पटरियां बिछाने के लिए अंग्रेजों को जंगलों की जरूरत थी। अंग्रेजों को इस बात की चिंता थी कि स्थानीय लोगों द्वारा जंगलों का उपयोग व व्यापारियों द्वारा पेड़ों की अंधाधुंध कटाई से जो जंगल है वो नष्ट हो जाएंगे। इसलिए उन्होंने क्या किया, डाइट्रिच ब्रैंडिस नामक एक जर्मन विशेषज्ञ था, डाइट्रिच ब्रैंडिस, उन्होंने इस विषय पर मशवरे के लिए बुलाया और उसे देश का पहला वन महानिदेशक नियुक्त किया गया। तो देश का पहला वन महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये। ये छोटी छोटी चीजें जो है हाँ हमें नहीं पता होती है, क्योंकि फिर क्वेश्चन आता है तो हम यही देखते हैं कि ये क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया, क्योंकि वो हमने किसी भी बुक में और पढ़ा नहीं होता है, कहीं आपको मिलेगा ही नहीं ये क्वेश्चन। ओके, कि पहला वन महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया था, तो वो थे डाइट्रिच ब्रैंडिस। ओके, जर्मन विशेषज्ञ थे, ये याद रखिए। ब्रैंडिश ने महसूस किया कि लोगों को संरक्षण विज्ञान में प्रशिक्षित करना और जंगलों के प्रबंधन के लिए एक व्यवस्थित तंत्र जो है विकसित करना होगा। इसके लिए कानूनी मंजूरी की जरूरत थी। वन संपदा के उपयोग संबंधी संबंधी नियम तय करने पड़ेंगे। पेड़ों की कटाई और पशुओं को चराने जैसी गतिविधियों पर पाबंदी लगाकर ही जंगलों को लकड़ी उत्पादन के लिए आरक्षित किया जा सकता है। और अगर जो इसकी अवमानना करेगा, मतलब इसको नहीं मा, मानेगा, तो उसे क्या दी जाएगी, दंड दिया जाएगा, सजा का भागी होगा वो। तो इस तरीके से क्या होगा, ब्रैंडिस ने अठारह में भारतीय वन सेवा की स्थापना की। ओके, इससे पहले इटली में पॉपुलर के जंगल कहाँ पर थे? टस्कनी में। ये इंपॉर्टेंट बनती है छोटी चीज, छोटी छोटी चीज। पॉपुलर के जंगल मुख्यतः लकड़ी के लिए महत्व रखते हैं, पत्तों, फलों या दूसरे उत्पादों के लिए उपयोगी नहीं है। एक समान लंबाई वाले और सीध में लगे इन पेड़ों को देखिए, यह वही मॉडल है जिसे वैज्ञानिक वानिकी ने प्रोत्साहित किया था। तो ये देखिए इटली का स्थित टस्कनी है, पॉपुलर जो है इसमें एक सीध में लगे हुए हैं, ठीक है। तो ये क्या कहा गया, ये मॉडल था जिसे वैज्ञानिक वानिकी ने प्रोत्साहित किया था, ठीक है। आगे देखिए, भारतीय वन सेवा की स्थापना कब की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये। 1864 में ब्रैंडिश ने जो है भारतीय वन सेवा की स्थापना की थी। ओके, 1865 के वन अधिनियम को सूत्रबद्ध करने में सहयोग दिया। इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना 1906 में देहरादून में हुई। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ये पूछा गया था क्लर्क में क्वेश्चन आया था, imperial imperial forest research institute की स्थापना देहरादून में कब की गई, ईयर पूछा गया था, तो 1906 में की गई थी, ठीक है। यहाँ जिस पद्धति की शिक्षा दी जाती थी उसे वैज्ञानिक वानिकी, मतलब देहरादून में जिस पद्धति की शिक्षा दी जाती थी इस इंस्टीट्यूट में उसे वैज्ञानिक वानिकी यानी कि साइंटिफिक फॉरेस्ट्री कहा गया। लेकिन आज पारिस्थितिकी विशेषज्ञ सहित ज्यादातर लोग मानते कि यह पद्धति जो थी वो कतई भी वैज्ञानिक नहीं थी, ठीक है। तो ये देखिए the imperial forest school Dehradun Bharat में ब्रिटिश साम्राज्य में खुला ये पहला वानिकी स्कूल है यहाँ देहरादून में 1906 में। वैज्ञानिक वानिकी के नाम पर विविध प्रजाति वाले प्राकृतिक वनों को काट डाला गया। इनकी जगह सीधी पंक्ति में एक ही किस्म के पेड़ लगा दिए गए जिन्हें बागान कहा जाता है। वन विभाग के अधिकारियों ने जंगलों का सर्वेक्षण किया, विभिन्न किस्म के पेड़ों वाले क्षेत्रों की नाप जोख की। उन्होंने यह भी तय किया कि बागान का कितना क्षेत्र जो है प्रतिवर्ष काटा जाएगा। कटाई के बाद जो खाली जमीन होगी उस पर पुनः पेड़ लगाए जाने थे ताकि कुछ ही वर्षों में यह क्षेत्र पुनः कटाई के लिए तैयार हो जाए, ठीक है। 1865 में जब वन अधिनियम लागू किया गया तो उसमें दो बार संशोधन किए गए। पहला संशोधन हुआ 1878 में और फिर दूसरा हुआ 1927 में। 1878 में जो वन अधिनियम में संशोधन हुआ था उसमें क्या किया गया, जंगलों को तीन श्रेणियों में बांट दिया गया, आरक्षित, सुरक्षित और ग्रामीण। सबसे जो अच्छे जंगल होते थे उन्हें आरक्षित वन कहा जाता था। आरक्षित वन वो होते थे जहां पे गांव वाले जो है अपने उपयोग के लिए कुछ भी नहीं लेके आ सकते थे जहां से, ठीक है। वे घर बनाने के लिए जो भी सामान होता, ईंधन होता, वो कहाँ से लेके आते, सुरक्षित या ग्रामीण वनों से ही लकड़ी ले सकते थे, आरक्षित वनों से लिए नहीं ले सकते थे, ठीक। अब देखिए लोगों का जीवन कैसे प्रभावित हुआ, वैज्ञानिक वानिकी क्या है ये भी पता नहीं चाहिए। वन विभाग द्वारा पेड़ों की कटाई जिसमें पुराने पेड़ काट कर उसकी जगह जो नए पेड़ लगाए गए एक सीध में, वही वैज्ञानिक वानिकी उसे नाम दिया गया था।
ओके, लोगों का जीवन कैसे प्रभावित हुआ इससे, एक अच्छा जंगल कैसा होना चाहिए इसके बारे में वनपालों और ग्रामीणों के विचार जो थे वो बहुत अलग अलग थे। जहां एक तरफ ग्रामीण अपनी अलग अलग जरूरतें जैसे ईंधन, चारे और पूर्ति पत्तों की पूर्ति के लिए वन में विभिन्न प्रजातियों का मेल चाहते थे, वहीं वन विभाग को ऐसे पेड़ों की जरूरत थी जो जहाजों और रेलवे के लिए इमारती लकड़ी मुहैया करा सके, ऐसी लकड़ियां जो सख्त और लंबी और सीधी हों। इसलिए सागौन और साल जैसी प्रजातियों को प्रोत्साहित किया गया और दूसरी किस्में जो थी वो काट डाली गई। तो यहाँ पे पता लग रहा है कि जहाज और रेलवे में जो स्लीपर वगैरह बनाने के लिए कौन से पेड़ों का यूज किया जाता था, सागौन और साल की लकड़ियों का, जो सीधी होती थी, ठीक है, और जो मजबूत हो। वन्य इलाकों में लोग जो है कंदमूल, फल, पत्ते आदि वन उत्पादों का विभिन्न जरूरतों के लिए उपयोग करते थे। फल और कंद अत्यंत पोषक खाद्य हैं, विशेषकर मानसून के दौरान जब फसल काटकर घर ने आई हो, दवाओं के लिए जड़ी बूटियों का इस्तेमाल होता है। लकड़ी का प्रयोग हल जैसे खेती के औजार बनाने में किया जाता है। बांस से बेहतरीन बाड़े बनाई जा सकती है और इसका उपयोग छतरी तथा टोकरी बनाने के लिए भी किया जा सकता है। सूखे हुए कुमड़े के खोल का प्रयोग पानी की बोतल के रूप में किया जा सकता है। जंगलों में लगभग सब कुछ उपलब्ध है। पत्तों को जोड़ जोड़कर खाओ फेंको किस्म के पत्तल, आपने देखा भी होगा जो पत्तल बनाई जाती है वो पत्तों को जोड़कर ही बनाई जाती है और दोने बनाए जा सकते हैं। सियादी की लताओं से रस्सी बनाई जा सकती है। सेमूर, सेमूर की कांटेदार छाल पर सब्जियां छीली जा सकती हैं। महुए के पेड़ से खाने पकाने और रोशनी के लिए तेल निकाला जा सकता है। मतलब वनों से जो है सब कुछ किया जा सकता है, ठीक है। तो जो तब वहां के लोग थे तो वो सिर्फ इतना चाहते थे कि सभी तरीके के वहां पर पेड़ हों जिससे उनकी जरूरतें जो थी वहां से पूरी हो सके, ठीक है। वन अधिनियम के चलते देश भर में गांव वालों की मुश्किलें बढ़ गई। इस कानून के बाद घर के लिए लकड़ी काटना, पशुओं को चराना, कंदमूल फल इकट्ठा करना, ये सारी रोजमर्रा की गतिविधियां क्या हो गई, अब गैर कानूनी मानी गई। अब उनके पास जंगलों से लकड़ी चुराने के अलावा कोई चारा नहीं बचा और पकड़े जाने की स्थिति में वन रक्षकों की दया पर होते, मतलब जो उन्हें पकड़ लेता सिर्फ उनके ऊपर डिपेंड होता कि वो उन्हें बचाएंगे या नहीं, और वो क्या करते उन्हें बचाने के लिए उनसे घूस लेने लगे, ठीक है। तो यही सब था। आगे देखिए, वनों के नियमन से खेती कैसे प्रभावित हुई। यूरोपीय उपनिवेशवाद का सबसे गहरा प्रभाव किस पर पड़ा? झूम या घुमंतु खेती की प्रथा पर पड़ा। एशिया, अफ्रीका व दक्षिण अमेरिका के अनेक भागों में यह खेती का एक परंपरागत तरीका है। तो पूछा जाता है ये स्थानांतरित कृषि जो होती है उसको अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम से पुकारा जाता है। जैसे दक्षिण पूर्व एशिया में जो स्थानांतरित कृषि है उसे लादिंग के नाम से जानते हैं, मध्य अमेरिका में इसे मिल्पा के नाम से जाना जाता है, अफ्रीका में चितमेन के नाम से जानते हैं और तावी व श्रीलंका में चेना के नाम से जानते हैं। हिंदुस्तान में जो घुमंतु खेती, घुमंतु खेती या स्थानांतरित कृषि कह लीजिए या झूम खेती कह लीजिए, इनके अलग अलग नाम है, जैसे धया, पेंदा, बेवर, नेवड़, झूम, पोडू, खंदाद और कुमरी। ये जो है घुमंतु खेती यानी कि स्थानांतरण जो कृषि है उसके स्थानीय नाम है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था पेंदा, बेवर और नेवड़, इनके नाम पूछे गए थे कि ये भारत में किस खेती के नाम है, तो ये स्थानांतरित कृषि के नाम है। ओके, ये एचसीएस में आया था ये क्वेश्चन, ठीक है। घुमंतु कृषि के लिए जंगल के कुछ भागों को क्या किया जाता है, बारी बारी से काटा जाता और फिर उन्हें जलाया जाता। मानसून की पहली बारिश के बाद इस राख में बीज बो दिए जाते और अक्टूबर नवंबर में जो थी फसल काट ली जाती। इन खेतों पर दो एक साल खेती करने के बाद जो था इन्हें 12 से 18 साल तक प्रति छोड़ दिया जाता। यानी कि उन्होंने पेड़ काटे, कृषि की, एक दो साल कृषि की और फिर उन्हें ऐसे के ऐसा छोड़ दिया। ओके, 12 से 18 साल तक, क्यों? ताकि वहां पे फिर से जंगल पनप जाए। जैसे हमने पहले भी पढ़ा है कि आ, पेड़ों को जो भी जंगल वगैरह होते हैं अगर उनको ऐसे के ऐसा छोड़ भी दिया जाए तो वो वापस से जो है वहां पर पेड़ जो है उगाते हैं। ओके, तो वही था 12 से 18 साल तक वो उन्हें छोड़ देते और फिर से वहां पर जंगल आ जाता, मतलब पेड़ पौधे फिर उग जाते। इन भूखंडों में मिश्रित फसलें उगाई जाती हैं, जैसे मध्य भारत और अफ्रीका में ज्वार बाजरा, ब्राजील में कसावा और लैटिन अमेरिका के अन्य भाग में मक्का व फलियां उगाई जाती हैं। ठीक है, लेकिन यूरोपीय वनरक्षक जो थे उनकी नज़र में ये तरीका जो था ये जंगलों के लिए नुकसानदेह था। उन्होंने महसूस किया कि जहां कुछ एक सालों के अंतर में खेती की जा रही हो, ऐसी जमीन पर रेल, रेलवे के लिए इमारती लकड़ी वाले पेड़ नहीं उगाए जा सकते थे। वो सिर्फ अपना फायदा देख रहे थे, जो भी यूरोपीय वनरक्षक थे वो। ठीक है, साथ ही जंगल जलाते समय बाकी बेशकीमती पेड़ों की भी फैलती लपटों की चपेटों में आ जाने का खतरा बनना रहता था। घुमंतु खेती के कारण सरकार के लगान का हिसाब रखना भी जो था वो मुश्किल था। ठीक है, तो सरकार जो थी वो लगान वसूल नहीं कर सकती थी घुमंतु खेती जो करते थे, मतलब वो क्या करते, एक जगह यहाँ पे है, अगली बार कहीं और है, फिर अगली बार और कहीं और है, तो उनसे क्या होता है, सरकार जो थी उनसे कर नहीं ले पा रही थी। ठीक है, तो इसलिए सरकार ने क्या किया, घुमंतु खेती पर रोक लगाने का फैसला कर दिया। इसके परिणाम स्वरूप अनेक समुदाय को जंगलों में उनके घरों से जबरन विस्थापित कर दिया गया। कुछ को अपना पेशा बदलना पड़ा तो कुछ ने छोटे बड़े विद्रोह के जरिए प्रतिरोध किया। ठीक, शिकार की आजादी भी थी उस वक्त, मतलब पेड़ों को काटने पर जो है रोक लगाई जा रही थी, जो गरीब आदमी होते थे उन्हें शिकार नहीं करने दिया जा रहा था, लेकिन शिकार की आजादी भी थी कुछ लोगों के पास, तो वो लोग कौन थे वो देखते हैं। जंगल संबंधी नए कानून ने वन, वनवासियों के जीवन को एक और तरह से प्रभावित किया। वन कानूनों के पहले जंगलों में या उनके आसपास रहने वाले बहुत सारे लोग जो थे हिरन, तीतर जैसे छोटे मोटे शिकार करके जीवन यापन करते थे। लेकिन अब क्या हो गया, जो पारंपरिक प्रथा थी अब गैर कानूनी हो गई। शिकार करते हुए पकड़े जाने वाले को अवैध शिकार के लिए दंडित किया जाने लगा। जहां एक तरफ वन कानूनों ने लोगों को शिकार के परंपरागत अधिकार से वंचित किया है, वहीं बड़े जानवरों का आखेट जो था वो एक खेल बन गया। हिंदुस्तान में बाघों और दूसरे जानवरों का शिकार करना सदियों से दरबारी और नवाबी संस्कृति का हिस्सा रहा था। अनेक मुगल कलाकृतियों में शहजादों और सम्राटों को शिकार का मजा लेते हुए दिखाया गया, किंतु औपनिवेशिक शासन के दौरान शिकार का चलन इस पैमाने तक बढ़ा कि कई प्रजातियां जो थी वो लगभग पूरी तरह लुप्त हो गई।
ठीक, अंग्रेजों की नजर में जो बड़े जानवर जंगली होते, बर्बर और आदि समाज के प्रतीक चिन्ह थे। उनका मानना था कि खतरनाक जो जानवर है उन्हें सिर्फ इसलिए मारा जाता है ताकि वो किसानों की रक्षा कर सके, हिंदुस्तान को सभ्य बनाने के लिए। उन्होंने मतलब तर्क दिया कि हम जानवरों को, बड़े जानवरों को सिर्फ इसलिए मान रहे हैं ताकि वे हिंदुस्तान को सभ्य बना सकें। बाघ, भेड़िए और दूसरे बड़े जानवरों के शिकार पर यह कहकर इनाम दिए गए कि इन, इनसे किसानों को खतरा है। 1875 से 1925 के बीच इनाम के लालच में 80,000 से ज्यादा बाघ, 1,50,000 तेंदुए और 2 लाख भेड़िए मार गिराए गए। धीरे धीरे बाघ के शिकार को एक खेल की ट्रॉफी के रूप में देखा जाने लगा। अकेले जॉर्ज यूल, इंपॉर्टेंट यहां से बनता है, अकेले जॉर्ज यूल नामक अंग्रेज अफसर ने 400 बाघों को मारा था। इंपॉर्टेंट है, यहां से पूछ सकते हैं कि उस अंग्रेजी अफसर का नाम बताइए जिसने अकेले 400 बाघों को मारा था, तो जॉर्ज यूले। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये, याद रखिए। काफी समय बाद पर्यावरणविद और संरक्षणवादियों ने आवाज उठाई कि जानवरों को इन सारी प्रजातियों की सुरक्षा होनी चाहिए, न कि इनको मारना चाहिए। मतलब कुछ लोगों ने फिर आवाज उठाई कि ऐसे जानवरों को मारा नहीं जाना चाहिए, इनकी सुरक्षा की जानी चाहिए। ठीक है, आगे देखिए, नए व्यापार, नई रोजगार और नई सेवाएं। जंगलों पर वन विभाग का नियंत्रण स्थापित हो जाने से लोगों को कई तरीके की नुकसान भी हुए, लेकिन कुछ लोगों को व्यापार के नए अवसरों का लाभ भी मिला। कई समुदाय जो थे वो अपने परंपरागत पेशे छोड़कर वन उत्पादों का व्यापार करने लगे। महज हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया भर में कुछ ऐसा ही नजारा दिखता है। उदाहरण के लिए अगर हम बात करें, 19वीं सदी के मध्य में ऊंची जगहों पर रह रहे मैनियोक उगाने वाले ब्राजील अमेज़न के मुंदुरुकु समुदाय के लोगों ने व्यापारियों को रबड़ की आपूर्ति के लिए जंगली रबड़ के वृक्षों से लेटेक्स एकत्रित करना प्रारंभ कर दिया। कालांतर में वे व्यापार चौकियों की ओर से नीचे उतर आए और पूरी तरह व्यापारियों पर निर्भर हो गए। ओके, हिंदुस्तान में वन उत्पादों का व्यापार कोई अनोखी बात नहीं है। मध्यकाल से आदिवासी समुदायों द्वारा बंजारा आदि घुमंतु समुदायों के माध्यम से हथियारों और दूसरे सामान जैसे खाल, सींग, रेशम के कोए, हाथी दांत, बांस सबूत मिलते हैं। ठीक है, देखिए इसमें मैं सारा कंप्लीट क्यों पढ़ रही हूँ, क्योंकि इसमें जरूरी है। ठीक है, इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हैं, लेकिन जब आप सारी चीजें पढ़ेंगे तभी आप जो है इस लेसन को अच्छे से समझ सकते हैं कि किस चीज के बारे में जो है बात हो रही है। स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे तो याद रहेगा। लेकिन अंग्रेजों के आने के बाद जो था व्यापार क्या हो गया, पूरी तरीके से सरकार के नियंत्रण में आ गया। ब्रिटिश सरकार ने कई बड़ी यूरोपीय यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों को विशेष इलाकों में वन उत्पादों के व्यापार की इजारेदारी सौंपी। इजारेदारी क्या होता है, एकाधिकार सौंप दिया। ठीक है, स्थानीय लोगों द्वारा शिकार करने और पशुओं को चराने पर बंदिश लगा दी गई। इस प्रक्रिया में मद्रास प्रेसिडेंसी की कोरावा, कराचा व येरुकुला जैसे अनेक चरवाहे और घुमंतु समुदाय जो थे अपनी जीविका से हाथ धो बैठे। इनमें से कुछ को अपराधी कबीले कहा जाने लगा और ये सरकार की निगरानी में फैक्ट्री, खादानों और बागानों में काम करने को मजबूर हो गए। ठीक है, काम के नए अवसरों का मतलब यह नहीं था कि उनकी जीवन स्थिति में सुधार हुआ हो। असम के चाय बागानों में काम करने के लिए झारखंड के संथाल और उरांव व छत्तीसगढ़ के गोंड जैसे आदिवासी मर्द व औरतें दोनों की भर्ती की गई। उनकी मजदूरी जो थी वो बहुत कम होती थी और कार्य परिस्थितियां उतनी ही खराब। उन्हें उनके गांव से उठाकर भर्ती तो कर लिया गया, लेकिन उनकी वापसी आसान नहीं थी वहां से। ठीक है, इजारेदारी क्या होता है? एकाधिकार होता है। बात आती है फिर वन विद्रोह की। इतने सारे कानून बने, ऑब्वियस है विद्रोह होना भी जरूरी था और कुछ इंपॉर्टेंट नाम्स भी जो है विद्रोह से रिलेटेड हैं। देखिए, संथाल परगना में सीधू और कानू, छोटा नागपुर में बिरसा मुंडा इंपॉर्टेंट है, इसका चैप्टर हम बिरसा मुंडा का पढ़ चुके हैं एट्थ क्लास में। एट्थ क्लास की हिस्ट्री में हमने पढ़ा था छोटा नागपुर में बिरसा मुंडा जो ये विद्रोह हुआ था वनों से रिलेटेड, ये सारी चीजें हमने पहले पढ़ी हैं। ओके, और आंध्र प्रदेश में अल्लूरी सीताराम राजू को लोकगीतों और कथाओं में अंग्रेजों के खिलाफ उभरे आंदोलनों के नायक के रूप में आज भी याद किया जाता है। अब हम बस्तर रियासत में 1910 में ऐसे हुए एक विद्रोह को का विस्तार से अध्ययन करेंगे कि बस्तर का विद्रोह क्यों हुआ था, कैसे हुआ था, बस्तर है कहाँ पर। तो देखिए, बस्तर जो है ये छत्तीसगढ़ के सबसे दक्षिणी छोर पर है, तो छत्तीसगढ़ में है। और किससे सीमा लगती है इसकी? आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और महाराष्ट्र की सीमाओं से लगा हुआ क्षेत्र है। बस्तर का जो केंद्रीय भाग है वो है पठारी। इस पठार के उत्तर में छत्तीसगढ़ का मैदान और दक्षिण में गोदावरी का मैदान है। इंद्रावती नदी बस्तर के आर पार पूर्व से पश्चिम की तरफ बहती है। बस्तर में मारिया और मुरिया गोंड, धुरवा, भतरा, हलवा जो थी अनेक आदिवासी जाति रहती थी। अलग अलग जबान बोलने के बावजूद जो थी उनके जो रीति रिवाज थे और विश्वास थे वो सारे क्या थे, एक जैसे थे। बस्तर के लोग मानते थे कि हर एक गांव को उसकी जमीन धरती मां से मिली और बदले में वे प्रत्येक खेती और त्योहार पर धरती को चढ़ावा चढ़ाते हैं। धरती के अलावा वे नदी, जंगल व पहाड़ों की आत्मा को भी उतना ही मानते हैं। चूंकि हर गांव को अपनी चौहदी पता होती है, इसलिए लोग इन सीमाओं के भीतर समस्त प्राकृतिक संपदाओं को की देखभाल करते हैं। यदि एक गांव के लोग दूसरे गांव के जंगल से थोड़ी लकड़ी लेना चाहते तो इसके बदले एक छोटा सा शुल्क अदा करते थे जिसे देवसारी दांड या मान कहा जाता था। तो ये भी इंपॉर्टेंट बनता है यहाँ पे, जो शुल्क अदा किया जाता था उसको क्या कहा जाता था, देवसारी दांड या मान। ठीक, कुछ गांव जो थे वो अपने जंगलों की रक्षा के लिए जो है चौकीदार भी रखते थे और वेतन के रूप में उन्हें क्या दिया जाता था, अनाज दिया जाता था। हर वर्ष जो है एक बड़ी सभा का आयोजन होता जहां एक परगने के गांव के मुखिया जुटते, गांव के समूह के मुखिया जुटते और जंगल सहित तमाम दूसरे अहम मुद्दों पर चर्चा करते थे। ठीक है, लोगों के भय। औपनिवेशिक सरकार ने 1905 में जब जंगल के दो तिहाई हिस्से को आरक्षित करने, घुमंतु खेती को रोकने और शिकार और अन्य उत्पादों के संग्रह पर पाबंदी लगाने जैसे प्रस्ताव रखे तो बस्तर के लोग बहुत परेशान हो गए।
कुछ गांवों को आरक्षित वनों में इस शर्त पर रहने दिया गया कि वे वन विभाग के लिए पेड़ों की कटाई और ढुलाई का काम जो है मुफ्त में करेंगे और जंगल को आग से बचाए रखेंगे। बाद में इन्हीं गांवों को वन ग्राम कहा जाने लगा। ठीक है, बाकी जो गांव के लोग थे वो बगैर किसी सूचना या मुआवजे के हटा दिए गए। काफी समय से गांव वाले जमीन के बढ़े हुए लगान तथा औपनिवेशिक अफसरों के आते बिगाड़ और चीजों की निरंतर मांग से त्रस्त थे। इसके बाद भयानक अकाल का दौर आया। पहले 1899 से 1900 में और फिर 1907 से लेकर 1908 में वन आरक्षण ने चिंगारी का काम किया। ठीक है, तो मुद्दों पर चर्चाएं होने लगी, लोग इकट्ठा होने लगे। तो कांगेर वनों के धुरमा समुदाय के लोग जो थे वो इस मुहिम में सबसे आगे थे, क्योंकि आरक्षण सबसे पहले जो था कांगेर वनों में ही लागू हुआ था। हालांकि कोई वे एक व्यक्ति इनका नेता नहीं था, लेकिन बहुत सारे लोगों ने नेथानार गांव के गुंडाधुर को इस आंदोलन की अहम शख्सियत मानते हैं। ठीक है, गुंडाधुर कहाँ से थे? ये नेथानार गांव से थे और कांगेर वनों में जो मुहिम चालू की गई थी उसके नेता थे। 1910 में आम की टहनियां, मिट्टी के ढेले, मिर्च और तीर गांव-गांव चक्कर काटने लगे। यह गांव में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत का संदेश था। हर एक गांव ने इस बगावत के खर्चे में कुछ न कुछ मदद की। बाजार लूटे गए, अफसरों और व्यापारियों के घर, स्कूल और पुलिस थानों को लूटा व जलाया गया। ठीक है, इन घटनाओं का एक चश्मदीद गवाह हुआ मिशन, मिशनरी विलियम वार्ड। ठीक है, एक घटनाओं के चश्मदीद गवाह हुए मिशनरी विलियम वार्ड, जिन्होंने लिखा, पुलिस वालों, व्यापारियों, जंगल के अर्दलियों, स्कूल मास्टर और प्रवासियों का हुजूम जो है चारों तरफ से जगदलपुर में चला आ रहा था। अंग्रेजों ने बगावत को कुचल देने के लिए सैनिक भेजे। आदिवासी नेताओं ने बातचीत करनी चाहिए, लेकिन अंग्रेज फौजों ने उनके तंबुओं को घेर कर आग लगा दी और गोलियां चला दी। ओके, इसके बाद बगावत में शरीक लोगों पर कोड़े बरसाए जाते, उन्हें सजा दी जाती और सैनिक सैनिक गांव घूमने लगे। सैनिक मतलब गांव गांव घूमने लगे। ज्यादातर गांव जो थे वो खाली कर दिए गए और, और क्योंकि लोग जो थे भागकर जंगलों में चले गए थे। अंग्रेजों को फिर से नियंत्रण पाने में 3 महीने लग गए। ठीक है, तो सभी जो वो कर रहे थे वो तो उन्हें मिल गए, लेकिन जो उनका नेता बना था गुंडाधुर, उसको वो कभी नहीं पकड़ पाई, जो उस विद्रोह का नेता था। ठीक है, विद्रोहियों की सबसे बड़ी जीत ये रही कि आरक्षण का जो काम था वो कुछ समय के लिए स्थगित कर दिया गया और आरक्षित क्षेत्रों को 1910 से पहले की योजना से लगभग आधा कर दिया गया। बस्तर के जंगल और लोगों की कहानी यहीं पर खत्म नहीं होती। आजादी के बाद भी जो है लोगों को जंगलों से बाहर रखने और जंगलों को औद्योगिक उपयोग के लिए आरक्षित रखने की नीति कायम रही। 1970 के दशक में विश्व बैंक ने प्रस्ताव रखा कि कागज उद्योग को लुगदी उपलब्ध करने के लिए 4600 हेक्टेयर प्राकृतिक सालवनों की जगह देवदार के पेड़ लगाए जाएं, लेकिन स्थानीय पर्यावरणविदों के विरोध के फलस्वरूप इस परियोजना को रोक दिया गया। ठीक है, अब बात करते हैं एशिया के एक और हिस्से इंडोनेशिया की, कि वहां पर उस वक्त क्या चल रहा था। जावा, ये जावा के जंगल पूछा जाता है तो इंडोनेशिया में है। क्या बदलाव हुआ जावा के जंगलों में? जावा को आजकल इंडोनेशिया के चावल उत्पादक द्वीप के रूप में जाना जाता है, लेकिन एक जमाने में यह क्षेत्र अधिकांशतः वन आच्छादित था। इंडोनेशिया क्या था? एक डच उपनिवेश था, और जैसे कि हम देखेंगे भारत और इंडोनेशिया के वन कानूनों में कई समानताएं थी। इंडोनेशिया में जावा ही वह क्षेत्र है जहां डचों ने वन प्रबंधन की शुरुआत की थी। अंग्रेजों की तरह वे भी जहाज बनाने के लिए जावा से लकड़ी हासिल करना चाहते थे, जावा के जंगलों से। सन 1600 में जावा की अनुमानित आबादी जो थी वो 34 लाख थी। हालांकि उपजाऊ मैदानों में ढेर सारे गांव थे, लेकिन पहाड़ों में भी घुमंतु खेती करने वाले अनेक समुदाय रहते थे। ठीक है, जावा के लकड़हारे। जावा में कलांग समुदाय के लोग कुशल लकड़हारे और घुमंतु किसान थे। कलांग समुदाय याद रखिए। उनका महत्व इस बात से आंका जाता है कि 1755 में जब जावा की माताराम सियासत बटी तो यहाँ के 6000 कलांग परिवारों को भी दोनों राज्यों में बराबर बराबर बांट दिया गया। उनके कौशल के बगैर सागौन की कटाई कर राजाओं के महल बनाना बहुत मुश्किल था। डचों ने जब 18वीं सदी पर सदी में वनों पर नियंत्रण स्थापित करना प्रारंभ किया तो उन्होंने कोशिश की कि कलांग जो हैं, कलांग समुदाय के जो लोग हैं वो उनके लिए काम करें। 1770 में कलांगों ने एक डच किले पर हमला करके इसका प्रतिरोध किया, लेकिन इस विद्रोह को दबा दिया गया। ठीक है, तो डच किले पर कलांगों ने कब किया था हमला? 1770 में। ये भी इंपॉर्टेंट बनता है यहाँ से। ठीक है, उसके बाद है डच वैज्ञानिक वानिकी क्या थी। 19वीं सदी में जब लोगों के साथ साथ इलाकों पर भी नियंत्रण स्थापित करना जरूरी लगने लगा तो डच उपनिवेशकों ने जावा में वन कानून लागू कर ग्रामीणों की जंगल तक पहुंचकर बंदिशें थोप दी। इसके बाद नाव या घर बनाने जैसे खास उद्देश्य के लिए सिर्फ चुने हुए जंगलों से लकड़ी काटी जा सकती है और वह भी कड़ी निगरानी निगरानी में। ठीक है, भारत की ही तरह यहाँ भी जहाज और रेल लाइनों के निर्माण ने वन प्रबंधन और वन सेवाओं को लागू करने की आवश्यकता पैदा की। अठारह में अकेले जावा से ही दो लाख अस्सी हजार स्लीपरों का निर्यात किया गया। जाहिर है कि पेड़ काटने, लट्ठों को ढोने और स्लीपर तैयार करने के लिए श्रम की आवश्यकता थी। डचों ने पहले तो जंगलों में खेती की जमीन पर लगान लगा दी और बाद में कुछ गांवों को इस शर्त पर इससे मुक्त कर दिया कि वे सामूहिक रूप से पेड़ काटने और लकड़ी ढोने के लिए भैंसें उपलब्ध कराने का काम मुफ्त में किया करेंगे। इस व्यवस्था को किस नाम से जाना गया? ब्लेंडा ब्लेंडाग डीएनस्टेन के नाम से जाना जाता है। ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बाद में क्या किया जाना लगा, वन ग्रामवासियों को लगान माफी की बजाय थोड़ा बहुत मेहनताना दिया जाने लगा, लेकिन वन भूमि पर खेती करने के लिए उनके अधिकार जो थे वो सीमित कर दिए गए। सामीन की चुनौती। सन 1890 के आसपास सागौन के जंगलों में स्थित रांदू बलातुंग गांव के निवासी सुरिंतो को सामीन ने जंगलों पर राजकीय मालिकाने पर सवाल खड़ा करना प्रारंभ कर दिया। उसका तर्क था कि चूंकि हवा, पानी, जमीन और लकड़ी राज्य की बनाई हुई नहीं है, इसलिए उन पर इसका अधिकार नहीं है।
जल्दी एक व्यापक आंदोलन खड़ा हो गया और इस आंदोलन को संगठित करने वालों में शामिन का दामाद भी सक्रिय था। 1907 तक 3000 परिवार उसके विचारों को मानने लगे थे। डच जब जमीन का सर्वेक्षण करने आए तो कुछ सामिनवादियों ने अपनी जमीन पर लेटकर इसका विरोध किया, जबकि दूसरों ने लगान या जुर्माना भरने या बेकार करने से इनकार कर दिया। ठीक है, तो सुमीन, सामिन कौन था ये पता होना चाहिए। ओके, उसके बाद युद्ध और वन विनाश। पहले और दूसरे विश्व युद्ध का जो है जंगलों पर गहरा असर पड़ा। भारत में तमाम चालू कार्य योजनाओं को स्थगित करके वन विभाग ने अंग्रेजों की जंगी जरूरतों को पूरा करने के लिए बेतहाशा पेड़ काटे। जावा पर जापानियों के कब्जे से ठीक पहले डचों ने भस्म करो, भस्म, भस्म कर भागो नीति अपनाई, जिसके तहत आरा मशीन और सागौन के विशाल लट्ठों के ढेर जला दिए गए। तो भस्म कर भागो नीति ये डचों ने चलाई थी, कहां पर? जावा पर। ठीक है, जावा के जो, जो, जो जंगल थे। और उन्होंने क्या किया, आरा मशीन और सागौन के विशाल लट्ठों वाले ढेर क्यों जला दिए? ताकि वो जापानियों के हाथ ना लग पाए। इसके बाद जापानियों ने वनवासियों को जंगल काटने के लिए बाध्य करके अपने युद्ध उद्योग के लिए जंगलों का निर्मम दोहन किया। बहुत सारे गांव वालों ने इस अवसर का लाभ उठाकर जंगल में अपनी खेती का विस्तार किया। जंग के बाद इंडोनेशियाई वन सेवा के लिए इन जमीनों को वापस हासिल कर पाना कठिन था। हिंदुस्तान की तरह यहाँ भी खेती योग्य भूमि के प्रति लोगों की चाह और जमीन को नियंत्रित करने तथा लोगों को उससे बाहर रखने की वन विभाग की जिद के बीच टकराव पैदा हुआ। वानिकी में नए बदलाव। 80 के दशक से एशिया और अफ्रीका की सरकारों को यह समझ में आने लगा कि वैज्ञानिक वानिकी और वन समुदाय को जंगल से बाहर रखने की नीतियों के चलते बार बार टकराव पैदा होते हैं। इसके परिणाम स्वरूप वनों से इमारती लकड़ी हासिल करने की बजाय लकड़ों का, जंगलों का संरक्षण जो है वो ज्यादा महत्वपूर्ण लक्ष्य बन गया। सरकार ने मान लिया कि इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए वन प्रदेशों में रहने वालों की मदद, यानी कि जो वनों में रहते हैं उनकी मदद लेनी होगी। मिजोरम से लेकर केरल तक हिंदुस्तान में हर कहीं घने जंगल सिर्फ इसलिए बच पाए क्योंकि ग्रामीणों ने सरना, देवरा, कुडू, कान, राय इत्यादि नामों से पवित्र बगीचा समझकर इनकी रक्षा की। कुछ गांव तो वन रक्षकों पर निर्भर रहने की बजाय अपने जंगलों की चौकसी आप करते रहते हैं। इसमें हर परिवार बारी बारी से अपना योगदान देता है। स्थानीय वन समुदाय और पर्यावरणविद अब वन प्रबंधन के वैकल्पिक तरीके के बारे में सोचने लगे हैं। ठीक है, तो यही था वनों से रिलेटेड जो चैप्टर था। दो क्वेश्चन हमने पढ़े और भी जो चार पांच चीजें बनती हैं इंपॉर्टेंट वो भी आपको पता होनी चाहिए, बाकी कुछ भी पूछ सकते हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच।